जय संविधान, जय भीम, महात्मा गांधी की जय, गोडसे मुर्दाबाद। मैं आज ये बात करना चाहता हूं कि जब भारतीय जनता पार्टी बड़े जोर शोर से 2013-14 में प्रचार कर रही थी और उसके बाद 2014 से लेकर 2024 तक ये बढ़ चढ़कर Social Media पे भारतीय जनता पार्टी के IT cell द्वारा ये प्रचारित प्रसारित किया गया कि भारतीय जनता पार्टी और माननीय मोदी जी हिंदुओं की रक्षा करेंगे, हिंदुओं के जो अपने सनातनी संस्कार हैं उनकी रक्षा करेंगे, हमारी जो पुरानी परंपराएं और मान्यताएं हैं उनकी रक्षा करेंगे, ऐसा कहा गया था, ऐसा माना गया था। जबकि हिंदुओं के एक बहुत बड़े वर्ग समूह ने इस बात को सत्य मान लिया था और हम जैसे मुट्ठी भर लोग उस समय 2013-14 में मुट्ठी भर लोग थे जो असली सनातनी थे, जो असली हिंदू थे और समझ गए थे कि भारतीय जनता पार्टी का जो षड्यंत्र है, जो इनका ट्रैप है वो अलग है। ये हिंदुओं की रक्षा नहीं करना चाहते बल्कि ये राजनीतिक गद्दी को संभालना चाहते हैं। और उसके बाद हिंदुओं के नाम पर मुसलमानों से, सिखों से, क्रिश्चियनों से घृणा भड़काकर अपना उल्लू सीधा करना चाहते हैं। ये हम जैसे लोग तो समझ गए थे, लेकिन 2013-14 में बहुत बड़ा वर्ग था हिंदुओं का जो इनकी चाल को नहीं समझा था, इनके चक्र में पड़ गया। 2014 में ये चुनाव जीते, 2019 में जीते, लेकिन चलिए बार बार ये कहते थे हिंदुओं जागो, हिंदुओं जागो, आखिर में हिंदू जाग गया और हिंदू इतना जागा लेकिन पूरी तरह से नहीं जागा। 2024 के चुनाव में अधिकांश हिंदुओं ने भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़ दिया और वो हिंदू जो कि हमारी सभ्यता और संस्कृति और सनातनी परंपराओं का निर्वहन करने में इच्छुक थे, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़ दिया। इसलिए कि सरकार ने जब बेरोजगारी बढ़ाई तो केवल मुसलमानों, सिखों और ईसाइयों के लिए नहीं बढ़ाई, वो हिंदुओं के लिए भी बढ़ाई। अगर महंगाई बढ़ाई तो ऐसा नहीं था कि बाकी धर्म के लोगों को चीजें महंगी मिल रही हों और हिंदुओं को लोगों को सस्ती मिल रही हो, पेट्रोल और डीजल अलग-अलग दाम हो, ऐसा नहीं हुआ। एक समान एक रूप से सभी धर्म और जाति और संप्रदाय के लोगों ने महंगाई का दंश भी झेला।
बेरोजगारी को भी झेला, अग्निवीर जैसी वाहियात योजना को भी झेला और किसान अन्नदाता जो कि अधिकांश हिंदू और सिख था, उसने भी इनकी निरंकुशता को झेला, बर्बरता को झेला। तो धीरे धीरे हिंदू जाग गए। लेकिन अभी हिंदुओं को और जागने की आवश्यकता है। एक जो नया कांड हुआ है, जो आपको पता होगा, आपने सुना होगा, आपने पढ़ा होगा, हम हिंदुओं के लिए तिरुपति बालाजी एक बहुत बड़ा तीर्थ है। हम लोग वहाँ जाते हैं, वहाँ के जो दक्षिण के लोग हैं वो बाल मुड़वा लेते हैं और बड़े श्रद्धापूर्वक हज़ारों लाखों की भीड़ बालाजी के मंदिर पे, तिरुपति जी के मंदिर पे लाइन लगा के खड़ी होती है। किस प्रकार की व्यवस्था है, अगर आप वहाँ गए होंगे, आपने देखा होगा। ये लोहे के जंगले बनाए गए हैं, एक जंगले से लोग निकलते हैं, दूसरे में जाते हैं, तीसरे में जाते हैं। अगर वीआईपी दर्शन नहीं कर रहे हैं, वीआईपी दर्शन पैसे वालों के लिए तो भारतीय भारतीय जनता पार्टी की सरकार में कुछ भी है, आप पैसा दीजिए और तुरंत भगवान के सामने जाके खड़े हो जाइए। मैं सामान्य जनता की बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैं तो सामान्य जनता की तरह उन जंगलों से गुजरता हुआ बालाजी तिरुपति जी के दर्शन करने कई बार गया। तो बालाजी तिरुपति जी हमारे श्रद्धा का केंद्र हैं, लेकिन हमारी हिंदुओं की भावनाओं को किस प्रकार से ठेस पहुंचाई गई, उस सरकार द्वारा ठेस पहुंचाई गई जो कहते हैं कि हिंदुओं की रक्षा करेंगे, सनातन परंपराओं की रक्षा करेंगे, और मोदी है तो मुमकिन है डबल इंजन की सरकार बनवाइए। तो तिरुपति बालाजी जहाँ स्थित हैं वहाँ पे भारतीय जनता पार्टी की सरकार तो नहीं है, कांग्रेस की सरकार तो नहीं है, लेकिन पहले 10 साल वाईएसआर कांग्रेस की सरकार बनी। वाईएसआर कांग्रेस के अध्यक्ष और वहाँ के मुख्यमंत्री, जिनकी वजह से बेसिकली 2014-19 में कांग्रेस सत्ता में आई थी और वो बड़े कांग्रेसी प्रबल समर्थक थे, वो मुख्यमंत्री थे। उनकी एक दुर्घटना में मौत हो गई। उनके बेटे ने एक अलग अपनी वाईएसआर कांग्रेस करके पार्टी बनाई, पूरी पदयात्रा की आंध्र प्रदेश के अंदर। कांग्रेस से समझौता नहीं किया, बल्कि भारतीय जनता पार्टी से समझौता किया और चीफ मिनिस्टर बने। और जैसा बीजू जनता दल ने किया, जैसा बीआरएस ने किया, जैसे बाकी राज्य दलों ने किया कि पिछले 10 साल 2014 से लेकर 24 तक उन लोगों ने भारतीय जनता पार्टी का साथ दिया। वाईएसआर कांग्रेस के अध्यक्ष जो मुख्यमंत्री थे उन्होंने भी साथ दिया। आज जो टीडीपी के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू हैं वो भी भारतीय जनता पार्टी का साथ दे रहे हैं। अब सोचिए हिंदुओं की भावना से किस प्रकार से बड़ा धोखा किया गया है तिरुपति बालाजी में।
और ये वो लोग हैं जिन्होंने धोखा किया है। जो कि हरिद्वार जब कांवड़ यात्रा निकल रही थी तो इन्होंने कहा था कि लोगों को अपनी तख्ती नेम प्लेट लगानी पड़ेगी, जिसमें बाद में कोर्ट ने कहा नहीं, ये ठीक नहीं है, इससे धार्मिक वैमनस्य फैलेगा, लेकिन वो उद्देश्य धार्मिक वैमनस्य फैलाने का था। और ये ऐसा बताया गया एज if मुस्लिम, सिख और ईसाई नॉनवेज होते हैं, हिंदू तो नॉनवेज होता ही नहीं। जबकि वास्तविकता यह है कि आज के तारीख में गिने चुने 10-15 परसेंट हिंदू ऐसे होंगे जो वेजिटेरियन है, पूर्णतः वेजिटेरियन है, बाकी ज्यादातर नॉनवेज खाते हैं। लेकिन हिंदू मुसलमान करने के लिए कांवड़ यात्रा में ये मुद्दा उछाला गया। तिरुपति बालाजी में अब खबर मिली है, जो सरकारी जांच से पता चला कि वहां पे एक स्पेशल लड्डू बनता है, जो स्पेशल लड्डू मिलता है और बड़ा स्वादिष्ट माना जाता है, और हम लोग लाइन में लगकर उसको अलग से भी खरीदने का प्रयास करते हैं, जिसकी कीमत भी अच्छी खासी होती है। ये पता चला कि वहां जो लड्डू बना है उसमें गाय की चर्बी का यूज हुआ है, फिश ऑयल का यूज हुआ है। जरा जी इस बात से वितंडवाद फैलाने वाले, ट्रेन में सफर करने वाले किसी मुसलमान जिसके डिब्बे में नॉनवेज मिले उसको पीटने वाले, गौ हत्या के आरोपियों को जिंदा जला देने वाले, और डबल इंजन की सरकार, क्योंकि डबल इंजन की सरकार मानी जाएगी, क्योंकि पहली सरकार भी भारतीय जनता पार्टी की समर्थक थी और यह सरकार भी भारतीय जनता पार्टी की समर्थक है। दस साल तक इनकी सत्ता है। अब ये तो कह नहीं सकते कि पंडित जवाहरलाल नेहरू की गलती है, इंदिरा जी की गलती है, वाईएसआर की गलती है, क्योंकि उनके तो देहांत हुए बहुत समय हो गया। अब तो आपकी सहयोगी दल आंध्र प्रदेश के अंदर रूल कर रहे हैं और हिंदुओं की भावना से इस प्रकार से ठेस पहुंचाई गई, आघात किया गया कि पशुओं की चर्बी घी में मिलाकर उसको लड्डू के रूप में हजारों लाखों करोड़ों हिंदुओं को खिलाया गया, धर्म भ्रष्ट कर दिया गया। और ये वो लोग कह रहे हैं, ये उन लोग कर रहे हैं जो कहते हैं कि हम हिंदुओं की जो मूल भावनाएं हैं उनकी रक्षा करेंगे, उनका संरक्षण करेंगे। अगर आप, अच्छा माननीय मोदी जी ये भी कहते हैं, अक्सर कहते हैं कि मैं बड़ा चतुरता से काम करता हूँ, मेरे पास ड्रोन है और किस जगह पे क्या हो रहा है मेरे को ड्रोन से पता चल जाता है। अब ये मोदी जी की अलग साइंटिफिक डिस्कवरी है, लेकिन मैं तो निवेदन करना चाहता हूँ माननीय मोदी जी से कि अगर आपके ड्रोन कदम कदम पे घूमते रहते हैं, जगह जगह पे घूमते रहते हैं, तो आपके ड्रोन ने यह नहीं पता चलाया कि वहाँ पे तिरुपति बालाजी जिसमें अधिकांश हिंदुओं की आस्था है, वहाँ पे पशुओं की चर्बी मिला के और फिश ऑयल मिला के घी में लड्डू में कैसे खिलाया गया और इसका दंड किसको मिलेगा? क्या केंद्रीय सरकार की जो भी एजेंसीज हैं वो इतनी निष्क्रिय हो गई हैं या निकम्मी हो गई हैं कि वो मिलावट, फिर ये जो फ़ूड एंड इंस्पेक्टर डिपार्टमेंट होते हैं, रेस्टोरेंट जा जाके घूस लेते हैं और वहाँ जाके सर्टिफिकेट देते हैं और जो सड़ा सामान हम लोगों को रेस्टोरेंट में खिलाया जाता है उसमें आँख मूंदते हैं और बड़ी बड़ी कोठियाँ बना लेते हैं। वो लोग आखिर क्या इंस्पेक्शन कर रहे थे कि इंस्पेक्शन नहीं कर रहे थे, क्या कर रहे थे? और हिंदुओं की लाखों करोड़ों हिंदुओं की भावना को आहत कर दिया गया। अब वो तो चंद्रबाबू नायडू और वाईएसआर कांग्रेस के बीच की राजनीतिक लड़ाई है। चंद्रबाबू नायडू वाईएसआर कांग्रेस को दोष दे रहे हैं और नड्डा जी ने, जेपी नड्डा साहब जो भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष हैं, उन्होंने एक और स्टेटमेंट दे मारा है। वो कह रहे हैं हम एफएसएसआई से इसकी जाँच कराएँगे और जाँच से रिपोर्ट मिलेगी तब हम कार्रवाई करेंगे। अभी तक आपकी एफएसआई से कहाँ थी? अभी तक आपकी जाँच संस्थाएँ कहाँ थी? और यह भी पता चलाइए और बताइएगा कृपा करके, हिंदुओं की भावना को ठेस पहुँचाने वाले और हिंदू धर्म को भ्रष्ट करने वाले ये जो मंदिर समिति के पदाधिकारी थे, ये हिंदू थे, मुसलमान थे, सिख थे या ईसाई थे? अगर ये हिंदू थे और ये सरकार द्वारा नियुक्त थे, इसके बावजूद इन्होंने हिंदुओं की भावना को ठेस पहुंचाई है, तो क्या इनके घर भी बुलडोजर से आप तोड़ेंगे, इनको भी जेल भेजेंगे, या जो निरपराध, गरीब, असहाय मुसलमान, सिख, ईसाई हैं उनको ही पीट के आपको तुष्टि मिलती है? क्योंकि विदेश जाते हैं तो आपको तो वहाँ के शेख, बड़े बड़े अरबपति, करोड़पति लोगों के साथ सजदा करने में भी कोई परेशानी नहीं होती, मस्जिद जाने में भी कोई परेशानी नहीं होती, उनकी बड़ाई करने में भी कोई परेशानी नहीं होती। हिंदुस्तान के गरीब मुसलमान, सिख और ईसाई आपको खड़कते हैं, लेकिन हिंदुओं की भावनाओं की तो रक्षा नहीं कर पा रहे आप। इसका माने आप हिंदुस्तानियों की भावना की रक्षा नहीं कर पा रहे, आप उनको नमाज नहीं पढ़ने देंगे।
सड़क पे नहीं बैठने देंगे, कोई जूते से लात मारेगा, कोई कुछ करेगा, इस प्रकार उन्हें अपमानित करेंगे। और हम हिंदू जो बहुसंख्यक हैं, जो 80 प्रतिशत है देश के अंदर, उनको चर्बी मिली हुई, पशु चर्बी मिली हुई घी से बने हुए लड्डू खिलाएँगे। एक आपको पहले भी याद होगा, बहुत पुरानी बात है, एक जैन वनस्पति कांड हुआ था। उसके जो निदेशक थे, उसके जो प्रमोटर थे, वो जैन साहब थे। और जैन लोग हम हिंदुओं से भी ज़्यादा शुद्ध माने जाते हैं, बिल्कुल ही जैन फ़ूड खाते हैं, उनके यहाँ तो प्याज और नमक लहसुन में नहीं होती। वो जैन वनस्पति वालों का भी यही पता चला था कि उन्होंने जो वनस्पति पूरे हिंदुस्तान के लोगों को खिलाया था, उसमें चर्बी मिली हुई थी, पशु चर्बी मिली हुई थी। और उसके बाद हिंदू धर्म की रक्षा की बात करते हैं। तो मैं तो निवेदन करता हूं गवर्नमेंट ऑफ india से, जितने भी ये बड़े बड़े कंपनियों के निर्माता हैं और डिब्बा बंद चीजें हमें खिला रहे हैं, इसमें किस किस में ये पशु चर्बी मिली हुई है, जिससे हम अपनी कम से कम हम अपने धर्म की खुद रक्षा कर पाएं। सरकार से तो निरर्थक है ये अपेक्षा करना कि वो हमारे धर्म की रक्षा करेगा, क्योंकि जिस चीज पे आप सरकार पे निर्भर करेंगे वो सरकार वहां धोखा दे देगी। आप आप सोचेंगे कि सीवर नहीं बहेगा, बहेगा। निकासी पानी की ठीक हो, नहीं होगी। सड़कों में पानी भरेगा, हाँ भरेगा। और बाकी बेरोजगारी और जो चीज सरकार की है उसमें तो आप अपेक्षा करिए मत, लेकिन कम से कम जो हिंदुओं की भावना है, जो मुसलमानों की भावना है, जो सिखों की भावना है, जो सभी धर्म जाति संप्रदाय की भावना है, कम से कम मान्यवर मोदी जी आप हैं तो मुमकिन है, कृपा करके हमारी भावनाओं को बचाइए। हमारे हिंदू धर्म को पिछले दस साल के अंदर जिस प्रकार से बदनाम किया गया है, प्रताड़ित किया गया है, पूरे विश्व में हमारे धर्म की बदनामी की गई है, कृपा करके कुछ ही दिन है आपके सत्ता में, इसे से हमें बचाइए। पिछहत्तर साल के अगले साल आप हो जाएँगे, हो सकता है उसके बाद आप मार्गदर्शक मंडल में चला जाएँ, ऐसी मैं सोचता हूँ। बाकी हम नियम बदल दें, आप तो सर्वशक्तिमान हैं, गंगाधारी शक्तिमान है, शक्तिमान ही गंगाधर है, और आप तो कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन आशा है कि पिछहत्तर साल में आप मार्गदर्शक मंडल में चले जाएँगे। नमस्कार, धन्यवाद और प्रणाम।